इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Flexetor-MR Tablet is a combination of two medicines used in the treatment of pain due to muscle spasms. यह मांसपेशियों की हलचल को बढ़ता है और मांसपेशी की ऐंठन से जुड़े दर्द और पीड़ाओं से राहत प्रदान करता है। Flexetor-MR Tablet can be taken with or without food. आपको इसे नियमित रूप से अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लेना चाहिए। डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में डायरिया यानी कि दस्त, पेट में दर्द, अपच, पेट फूलना यानी कि गैस बनना, हाथ पैर में सूजन और फ्लू जैसे लक्षण शामिल हैं। अगर इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट से आप परेशान हैं या समय के साथ वो ठीक नहीं होते हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। इन साइड इफ़ेक्ट को कम करने के या उनकी रोकथाम के तरीकों से आपका डॉक्टर आपकी मदद कर सकता है। हो सकता है यह दवा हर किसी के लिए उचित न हो। इसे लेने से पहले अगर आपको हृदय, किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है, अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताएं जिनका इस्तेमाल आप कर रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।